नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में। ग्रीन हाइड्रोजन एक प्रकार का हाइड्रोजन ईंधन है जिसका उत्पादन नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों के द्वारा किया जाता है। यह स्वच्छ और संगणक मुक्त ऊर्जा स्रोत के रूप में माना जाता है, जो हमें कार्बन मुक्त भविष्य की ओर ले जाने में मदद कर सकता है। हाइड्रोजन को उसके उत्पादन के तरीके के आधार पर विभिन्न रंगों में वर्गीकृत किया जाता है। जब हाइड्रोजन का उत्पादन नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों, जैसे कि सौर ऊर्जा या पवन ऊर्जा, से किया जाता है, तो इसे ग्रीन हाइड्रोजन कहा जाता है। ग्रीन हाइड्रोजन का उत्पादन जल का इलेक्ट्रोलाइसिस द्वारा किया जाता है। इसमें विद्युत ऊर्जा का उपयोग करके पानी को हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में विभाजित किया जाता है। जब यह विद्युत ऊर्जा नवीकरणीय स्रोतों से प्राप्त होती है, तब हाइड्रोजन को ग्रीन कहा जाता है। ग्रीन हाइड्रोजन के कई लाभ हैं। पहली बात, यह स्वच्छ ऊर्जा स्रोत है, जो ईंधन कोशिकाओं में उपयोग होने पर केवल जल का उत्पादन करता है। दूसरी बात, यह अतिरिक्त नवीनीकरणीय ऊर्जा को संग्रहित करने का समाधान प्रदान करता है। उदाहरण के लिए, जब एक पवन फार्म अधिक बिजली उत्पन्न करता है जितना ग्रिड संभाल सकता है, तो बजाय उस ऊर्जा को बर्बाद करने के, यह हरा हाइड्रोजन निर्माण में उपयोग की जा सकती है। अंत में, हरा हाइड्रोजन उन क्षेत्रों को डिकार्बनाइज करने में मदद कर सकता है जो विद्युतीकरण करने में कठिन होते हैं। हालाँकि ग्रीन हाइड्रोजन के साथ भी कुछ चुनौतियाँ जुड़ी हैं। पहली, इसकी उत्पादन की लागत अभी बहुत अधिक है। दूसरी, हाइड्रोजन संग्रहण और परिवहन के लिए व्यवस्थाओं का अभाव है। तीसरी, हाइड्रोजन का उपयोग सुरक्षित नहीं हो सकता है यदि इसके साथ सही तरीके से नहीं व्यवहार किया जाता है। हालाँकि इन सभी चुनौतियों के बावजूद हरा हाइड्रोजन की पोटेंशियल है कि यह हमें एक नवीनीकरणीय, कार्बन मुक्त भविष्य की ओर ले जा सके। इसमें उत्पादन लागत को कम करने, इसके संग्रहण और परिवहन की व्यवस्था को बेहतर बनाने और इसके सुरक्षित उपयोग के तरीकों को विकसित करने की आवश्यकता है। तो दोस्तों, यह था ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में हमारा परिचय। हमें उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और आपने इससे कुछ नया सीखा होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो कृपया इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।